हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Rejunex od capsule की। Rejunex od capsule methyl cobalamin, folic acid, pyridoxine और अल्फा लिपोइक एसिड से मिलके बना होता है। Rejunex od capsule के अगर उपयोग की बात की जाए तो इसका उपयोग कैंसर पेशेंट को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। अगला इसका उपयोग है जिसे anemia है या जिसे खून की कमी हो गई है, तो ऐसे पेशेंट में खून की पूर्ति को पूरा करने के लिए भी इस capsule को प्रिस्क्राइब किया जाता है। अगला इसका उपयोग है diabeticNeuropathy है अगर डायबिटीज़ पेशेंट में पैरों में चुभन सी महसूस होती है, झंझनाहट है या नसों की कमजोरी है, यानी NeuropathyPain जिसे कहा जाता है, अल्कोहलिज्म है, तो ऐसे पेशेंट में ये ट्रीट करने के लिए ये दवाई दी जाती है। capsule के अगर डोज की बात की जाए तो फ्रेंड्स, एक capsule पर डे आपको लेना है। खाना खाने के बाद इसे आप ले सकते हैं। इसके बाद आपके डॉक्टर ने जिस तरह से लेने के लिए कहा है उसी तरह से आपको ये लेना चाहिए। खाना खाने के बाद एक गिलास पानी के साथ आपको ये पूरा capsule निगलना है। याद रहे फ्रेंड्स, कोई भी दवाई बगैर डॉक्टर की सलाह से बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि हर पेशेंट का मामला अलग-अलग हो सकता है। इस capsule को लेने से कुछ फ़ायदे हैं, जैसे ये आपके स्लीप पैटर्न को रेगुलर कर सकता है, अमीनो एसिड के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट कर देता है। अगर आपको इसके किसी इंग्रेडिएंट से या इस capsule से एलर्जी है तो आप इसे ना लें। आपका अगर किसी बीमारी का कोई ट्रीटमेंट चल रहा है तो उस ट्रीटमेंट के साथ भी इसे नहीं लिया जाना चाहिए, या अगर किसी तरह का कोई इलाज चल रहा है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं ताकि आपका इलाज करने में आसानी हो। अगर कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात की जाए, यानी ये दवाई हमें किस बीमारी में नहीं लेना है, तो अगर आपको हार्ट, किडनी, लीवर से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो ये सारी परेशानियां अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। Thanks for watching video.